इस वीडियो में बात करने वाले हैं Redmi Note nine Pro के बारे में। तो जैसे कि इस फ़ोन का भी बहुत ही सारे ऑफिशियल लेटेस्ट अपडेट निकल के आ चुके हैं, तो क्या आप Redmi Note nine Pro के फुल स्पेक्स के बारे में जानना चाहते हैं और प्राइसिंग के बारे में और इंडिया रिलीज डेट के बारे में, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। तो without wasting any more time let's jump into the video. और अगर बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में तो नब्बे हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले हमें इस फ़ोन के अंदर देखने को मिलेगा, जो कि छह पॉइंट सात इंच के साथ आने वाला है। काफ़ी बड़ा डिस्प्ले हमें इस फ़ोन के अंदर मिलने वाला है और फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन हमें इस फ़ोन के अंदर देखने को मिलेगा और सुपर एमोलेड का पैनल भी हमें इस फ़ोन के अंदर देखने को मिलेगा, क्योंकि इस फ़ोन में हमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलेगा और डिस्प्ले फुल व्यू डिस्प्ले होगा, जहाँ पे नोज वोज नहीं मिलेगा। सेल्फी के लिए पॉपअप सेल्फी कैमरा हमें इस फ़ोन के अंदर देखने को मिलेगा। और अगर बात करते हैं प्रोसेसर के बारे में तो Snapdragon seven sixty five G का चिपसेट हमें इस फ़ोन के अंदर देखने को मिलेगा, जो कि Qualcomm की तरफ से लेटेस्ट चिपसेट है, जो कि टू पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक है और डुअल फाइव जी कनेक्टिविटी के साथ आता है। पर इंडिया के अंदर तो हमें फोर जी का सपोर्ट देखने को मिलेगा और इस फ़ोन के अंदर हमें एन एफ सी का सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। बात करते हैं रैम के बारे में तो six G B, sixty four G B, six G B, one twenty eight G B और eight G B, two fifty six G B. और ये फ़ोन आने वाला है एंड्रॉयड टेन के साथ, जहाँ पे M I U I twelve का सपोर्ट देखने को मिलेगा। और अगर बात करते हैं कैमरे के बारे में तो पेंटा कैमरा सेटअप हमें इस फ़ोन के अंदर देखने को मिलेगा। सिमिलर हमें देखने को मिल रहा है Xiaomi Mi Note ten के जैसा, एकदम सेम हमें कैमरा सेटअप हमें इस फ़ोन के अंदर देखने को मिल रहा है, जहाँ पे प्राइमरी कैमरा है एक सौ आठ मेगापिक्सल का और बीस मेगापिक्सल का एक ultra wide angle lens, बारह मेगापिक्सल का एक टेलीफोटो लेंस, पाँच मेगापिक्सल का एक डेप्थ सेंसर और दो मेगापिक्सल का एक माइक्रो सेंसर। बात करते हैं फ्रंट फेसिंग कैमरे के बारे में तो बत्तीस मेगापिक्सल का A I popup selfie camera हमें इस फ़ोन के अंदर देखने को मिलेगा। और अगर बात करते हैं बैटरी के बारे में तो five thousand two hundred M A H का बैटरी हमें इस फ़ोन के अंदर देखने को मिलेगा, जो कि रियली में ही बहुत ही पावरफुल है। तो इस फ़ोन के अंदर हमें बैटरी बैकअप बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा और तैंतीस वाट का एक फास्ट चार्जिंग भी हमें इस फ़ोन के अंदर देखने को मिलेगा, जो कि स्मार्टफोन के बॉक्स में ही आने वाला है, जहाँ पे टाइप सी पोर्ट और three point five M M का ऑडियो जैक भी देखने को मिलेगा। और अगर बात करते हैं प्राइसिंग के बारे में तो Redmi Note nine Pro का प्राइसिंग होने वाला है सोलह से अट्ठारह हज़ार रुपये के रेंज में। इस फ़ोन का प्राइसिंग बहुत ही अच्छा है और मिड रेंज में ये स्मार्टफोन हमें बहुत ही अच्छे स्पेक्स के साथ देखने को मिल रहा है। और अगर बात करते हैं रिलीज डेट के बारे में तो Redmi Note nine Pro का रिलीज डेट होने वाला है फरवरी के एंड या फिर मार्च के थर्ड वीक पे। तो जैसे कि इस फ़ोन का रिलीज डेट भी बहुत ही सामने आ चुका है। होप करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगा है। अगर आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो लाइक कर दीजिए। इस वीडियो पे एम रखते हैं पाँच सौ लाइक्स का, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो मैं मिलता हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में।